वेलो हेलो फेंट्स कैसे हैं आप लोग अम्मीद करती हों कि आप सभी लोग अच्छे होंगे तो फेंट्स ये ब्लॉग मैं आँघे कंटिनू कर रही हूँ पिछले ब्लॉग से तो फेंट्स आज जो है वो है लगुंटी की सहरीमनी वाला ब्लॉग है और मैं यहाँ पर यह वाला सूट डाले हुई हूँ और आप लोगों को यहाँ पर मैंने अपना फुल गेट अप दिखाया है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताना कि मैं कैसी लग रही हूँ और अभी हम जा रहे हैं घर से जहां प्रोग्राम है वहाँ पर हम लोगों ने कुछ भी ज़्यादा अच्छे चाश शूट नहीं किया है मैंने वीडियो को तो बोलते हैं ना कि जब हम पहले से कोई भी प्लानिंग करते हैं तो वो प्लानिंग ज़्यादा तब फेल हो जाती है तो वही कुछ मेरे साथ भी हुआ खेर कोई नहीं आप लोग बने रहेएगा वीडियो में और देख सकते हैं आप लोग किती ज़्यादा बारिश हो रही है यहाँ पर जो टीका होना है वो होने के लिए सब लोग वेट कर रहे हैं कि बारिश थोड़ी सी थम जाए देन उसके बार टीका खो आँगे तो सब लोग वेट करते हैं थोड़ी दे तो जैसे ही बारिश थोड़ी सी थमती है थोड़ी सी कम होती है तो उसी बीच में जल्दी से लगन टीके वारी जो रसम होनी है उसे कराई जाएगी तो फैन जितने भी तयारी की हो जितनी उम्मीद हैं थी सारे मजे किरकरे होगे बारिश ने मौसम ने लेकिन क्या ही कर सकते हैं मौसम के आँगे किसी की नहीं चलती है खैर जैसे ही बारिश थमी वैसे ही भहिया आ गए है यहाँ पर और भहिया का टीका होगा तो आप लोग बहुत सारी बिसिस दीजिएगा भहिया को ताकि भहिया के मेरिट लाइफ बहुत अच्छी रहे और यहाँ पर सभी महिलाएं वैटी हैं जहां मंगल गीत हो रहे हैं तो आप लोग बने रहेगा तो फ्रेंड्स यहां पर टीका हो रहा है भाया का और थोड़ी थोड़ी सी मैंने अपनी वी वीडियो क्लिप ले ली है और ज्यादा मैंने किसी की नहीं ली है आप लोग को ज्यादा कोई नहीं दिख रहा होगा ब्लॉग में विकॉस आप लोग समझ सकते हैं गाउं की शा बस अपने ही अपने लोगों को लिया है, जैसे कि मौसी जी हुई, मैं हुई, भहिया हुई है, मंभी वगर ऐसे, जो अपने ही लोग है उनी लोगों को, जिन लोगों को दिक्कत नहीं है, है न, अगर वन वर्ड में कहा जा तो यह कि जिन लोगों को दिक्कत नहीं है, बने सि जी का आश्रवाद लेने आए हैं और ये वीडियो बहुत जदा पुरानी है अभी मैं अपने घर पर आ चुकी हूं और उसके बाद में सारी वीडियो एडिट कर रही हूं क्योंकि वहाँ पर मुझे एडिट करने का बल्कुर भी समय नहीं मिला ऐसा कुई में ज्यादा बीज क्योंकि उस दिन पूरी रात बारिस हुई पूरी नाइट बारिस हुई एंड नेक्स्ट मॉर्निंग थी उस दिन भी पूरा दिन बारिस हुई और देन उसके बाद हम लोग आ गए हैं प्लॉट पर जो मौसी जी का प्लॉट है वहाँ पर वहाँ पर जो भी खाना वगेरा बच्चा हुआ था तो उस सारे चीजों को है ना ठिकाने लगाने के लिए जैसे कि मिठाईयां वगरा थी और मट्री सांक्यां यह बहुत साई चीजां थी जो बच्ची हुई थी तो उन सब चीजों को सेफ ली अच्छी जगया रखने के लिए और देन यह साम का टाइम है नेक्स्ट डे का इस दिन है ताई मूदी जाती है तो वही कुछ रिच्वल से हैं तो आप लोग बने रहेएगा वीडियो में तो फ्रेंड जो लोग भी यूपी से हैं उन लोगों को ये सारे रिच्वल्स पता होंगे कि क्या क्या रिच्वल्स होते हैं तो वही सारे रिच्वल्स में आप लोगों को दिखा रही हूं तो यहां पर ताई मूंदी जा रही है वही रसम हो रही है कुछ इस तरीके से इसके बारे में मैं ज्यादा तो नहीं जानती हूं बर थोड़ा थोड़ा सा ही मैंने वीडियो प्रवी के लिए ली है तो वही मैं आप लोगे साथ सेयर कर रहे हूं तो यह कुछ कलस्ट टाइब के हैं उनमें यह कलावा बंदरा है और फ्रेंड्स इसी के साथ मैं इस वीडियो का मैं end कर रही हूं और उम्मीद करती हूं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी और वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को like कर दीजिए, share कर दीजिए and channel को subscribe कर दीजिए, bye bye, आएक कर मिलेंगे नेक्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्याबाद,